आपके पास samsung galaxy s24 है, 24 सीरीज़ का कोई और फ़ोन है तो यहाँ पे आप इजी मोड यूज़ कैसे कर सकते हैं। फ़ोन आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप से दिखता है और इजी मोड इसको रिमूव करना है पहले तो। तो इस टाइप से इजी मोड दिख रहा है ना, रिमूव करने के लिए सेटिंग पे जाएंगे, डिस्प्ले के ऑप्शन पे जाएंगे और इजी मोड को यहाँ से बंद कर देंगे। बंद हो गया, बैक कर लेंगे। अब फ़ोन आपका नॉर्मल हो चुका है। तो इजी मोड में करने के लिए आप सेटिंग पे जाएंगे, सेम प्रोसेस डिस्प्ले पे जाएंगे और यहाँ पे इजी मोड पे क्लिक कर लेंगे और इसे ऑन कर देंगे। अब यहाँ पे ना इसको मीडियम कर लेंगे, बैक कर लेंगे, हाई कंट्रास्ट कीबोर्ड को बंद कर देंगे, बैक कर लेंगे। अच्छा, फ़ोन आपका कुछ इस टाइप से दिखता है। फॉन्ट आपके इसने बोल्ड और बड़े दिखते हैं, आइकन के साइज़, डिस्प्ले साइज़, हर चीज़ आपको बिगर दिखती है। और यहाँ पे कॉन्टैक्ट नंबर ऐड कर सकते हैं दो तीन लोगों के, ठीक है। जैसे कि कुछ क्रिएट करना है या फिर ये एग्जिस्टिंग कॉन्टैक्ट ऐड ऑन करना है तो देख सकते हैं इस पर्सन को आप कभी भी क्लिक करेंगे तो कॉल लग जाएगा, ठीक है। डिलीट करना है तो डिलीट कर देंगे ऐसे करके। अब इजी मोड से हटने के लिए आपको यहाँ पे इजी मोड को बंद करना होगा। तो अगर घर में बड़े बूढ़े हैं तो आप उसको सिंपल फ़ोन करके दे सकते हैं, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।